Bihar विधानसभा चुनाव में हार के बाद लंबे वक्त तक बिहार की राजनीति से दूर रहे एल जे पी सुप्रीमो चिराग पासवान फिर एक बार सक्रिय हो गए हैं। चिराग ने एक बार फिर नीतीश सरकार पर हमला बोला है। उन्होंने पत्र लिखकर आरोप लगाया है कि राज्य सरकार की उदासीनता की वजह से जमुई मेडिकल कॉलेज के टेंडर का काम रुका हुआ है। एल जे पी अध्यक्ष चिराग पासवान ने Bihar Medical Services and Infrastructure Corporation Limited Patna प्रबंध निदेशक को पत्र लिखकर आग्रह किया है कि Jamui medical college and hospital की टेंडर प्रक्रिया को तत्काल पूरा किया जाए ताकि क्षेत्र के लोग जल्द से जल्द इसका लाभ उठा सकें। चिराग ने लिखा कि उन्होंने बड़ी मेहनत के बाद इस मेडिकल कॉलेज की स्वीकृति केंद्र से कराई थी, लेकिन राज्य सरकार की ओर से टेंडर प्रक्रिया में देरी होने के कारण अभी तक उक्त मेडिकल कॉलेज का निर्माण कार्य शुरू नहीं हो पाया है, जबकि बाकी जिलों में इस मेडिकल कॉलेज के साथ स्वीकृत किए गए मेडिकल कॉलेजों का कार्य प्रगति पर है। गौरतलब है कि दो साल पहले केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने राज्य में पांच मेडिकल कॉलेज खोलने की घोषणा की थी। इसके तहत प्रदेश सरकार ने जमुई में भी मेडिकल कॉलेज खोलने का निर्णय किया था। जमुई के खैरा प्रखंड में सशस्त्र सीमा बल कैंपस के पास की सत्ताईस एकड़ सरकारी जमीन को सरकार ने मेडिकल कॉलेज खोलने के लिए चिन्हित भी कर लिया था। तो वहीं PATNA हाईकोर्ट ने भी उक्त जगह पर कॉलेज खोलने की इजाजत दे दी है। हालांकि सारी प्रक्रिया पूरी हो जाने के बावजूद अब तक अस्पताल निर्माण का कार्य शुरू नहीं हो पाया है। और इसको लेकर अब लोजपा सुप्रीमो और जमुई से सांसद चिराग पासवान ने नीतीश सरकार पर हमला बोला है।